सुप्रभद प्यारे बच्चों, हिंदी विशय की कक्षा में आपका स्वागत है बच्चों, आज हम मिलेंगे व्यंजन य से किस व्यंजन से? य य से यग्य य से याग य से युद्धा और य से योग बच्चों, शुरू करते हैं आज की कहानी यामी रोज सुबह जल्दी उठती थी और दिन की शुरुवार योग से करती थी एक दिन यामी की नानी उनके खर आई और यामी ने नानी से कहा नानी आप रोज योग किया करो योग से आपके रोग दूर हो जाएंगे तो नानी ने कहा हाँ यामी बेटा तुम तो रोज योग करती हो ना तो यामी ने कहा हाँ जी नानी मेरी मैम ने कहा है कि हमें रोज योग करना चाहिए योग करने से हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहेगा इसलिए मैं अपने दिन की शुरुवात योग से करती हूँ तो नानी बोली ठीक है बेटा अब से मैं भी तुम्हारे साथ रोज योग करूंगी और नानी ने यामी को गले लगा लिया बच्चों उमीद है आप भी यामी की तरह अपने दिन की शुरुवात योग से करते हूँगे है ना बच्चों करोगे योग तो रहोगे निरोग बबाई बच्चों फिर मिलेंगे एक नहीं कहानी के साथ बच्चों ये है हमारी हिंदी की वर्ब प्रयास पेज नमबर 63 बच्चों यहां हम देट लिखेंगे देट एंड क्लास वर्ग बच्चों यह से यग्य यह से याक यह से यग्य और यह से याक बच्चों वियंजन यह निखने के लिए सबसे पहले हम पैंसिल रखेंगे फर्स्ट ब्लू लाइन में और ट्रेस करेंगे कर्व राइट बच्चों सेकंड स्टेप में एक पर फिर से हम पैंसिल रखेंगे फर्स्ट ब्लू लाइन में और ट्रेस करेंगे कर्व और एक पर फिर से हम पैंसिल रखेंगे फर्स्ट ब्लू लाइन में और ट्रेस करेंगे कर्व और एक पर फिर से हम पैंसिल रखेंगे और फिर हम trace करेंगे standing line, right? और step fourth में, एक बार फिर से हम pencil रखेंगे first blue line में और trace करेंगे curve और एक बार फिर से trace करेंगे second curve और फिर हम trace करेंगे standing line और ये standing line हमारी third blue line को touch करेगी और फिर हम trace करेंगे sleeping line तो ये हमारा व्यंजन यह पूरा हुआ बच्चों अब आप draw करोगे व्यंजन यह तो सबसे पहले आप pencil रखोगे first blue line में और draw करोगे curve और इक पर फिर से आप draw करोगे second curve और फिर आप draw करोगे standing line और फिर आप draw करोगे sleeping line तो ये है हमारा व्यंजन यह कौन सा व्यंजन है यह बच्चों एक पर फिर से हम draw करेंगे हमारा व्यंजन यह तो सबसे पहले हम first blue line में pencil रखेंगे और draw करेंगे curve और एक पर फिर से हम draw करेंगे second curve और फिर हम draw करेंगे standing line और फिर हम draw करेंगे sleeping line तो ये है हमारा व्यंजन यह तो बच्चों आप ऐसे ही सुन्दर सुन्दर लिखोगी और मैं के साथ येस शेयर करूगी बाँ बाई वाई वाई नाइस दी